रोस की ताजा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करे बी एच बीसी न्यूस चैनल साथी रोस के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथी हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल न भूले बैंगलूरू में सोदेशी लड़ाकू उमान तेजस में गुरुवार यानि आज रक्षमंत्री राजनाथ सिंग ने उडान भरी पहली बार देश के रक्षमंत्री सोदेशी लड़ाकू उमान तेजस मोडान भरने वाले थे बैंगलूरू में सोदेशी लड़ाकू उमान तेजस में गुरुवार यानि आज रक्षमंत्री राजनाथ सिंग ने उडान भरी वो ऐसा करने वाले देश के पहले रक्षमंत्री बने आईए आपको बताते हैं कि तेज़स की खाश्यत और उसके इतिहास क्या है पैंगलोर में सोदेशी लड़ा कुमान तेज़स में गुरुआ रियानी की आज रक्षमंत्री ने उडान बरी वे ऐसे पहले रक्षमंत्री हैं जिनोंने तेज़स में उडान बरी और साथी वाई सेना के किसी भी जाहाज में उडान बरी तीन साल पहले ही तेज़स को वाई सेना में सामिल किया गया था अब तेजस का अप्डेट वर्जन भी आने वाला है तेजस ने अपनी पहली उडान 4 जनुरी 2001 को भरी थी यह एक स्वदेशी मल्टी रोल फाइटर जेट है हिंदुस्तान एरोनौटिक्स लिमिटेट यानि की H.E.L. द्वारा बनाए गए इस विमान का अधिकारिक नाम तेजस पूर प्रधान मंत्री अटल वियारी वास्पे ने दिया था यह संस्कृत का सब्द है जिसका अर्थ होता है अत्यादिक, ताकतवर और उर्जावान H.E.L. ने इस विमान को लाइट कॉमबेक्ट एरक्राफ यानि की L.C.A. हलका युद्धक विमान प्रोजेक्ट के तहट बनाया है वही रक्षमंत्री राजनाज सिंग निर्मित हलके लड़ा को विमान तेजस में गुरुवार को बैंगलूरू में L.A.L. हवाई अड़े से उड़ान भरी बताया जा रहा है कि तेजस लड़ा को विमान में उड़ान भरने वाले राजनाज सिंग पहले रक्षमंत्री है उड़ान भरने से पहले भारतिया वाई सिने का अधिकारियों ने राजनाज सिंग को इसका ब्यौरा दिया बुडान भरने से पहले राजनाज सिंग फ्राइंग पोसाक में भी दिखे इस विमान को तीन साल पहले ही वाई सेना में सामिल किया गया था अब तेजस का अपग्रेट वर्जन आने वाला है इसे हेल ने तैयार किया है और यह तेजस हलका लड़ाकुई मान है 83 तेजस विमानों के लिए हेल को 45,000 करोड रुपे का ठेका मिला है भारत के स्वदेशी और हलके लड़ाकुई मान तेजस में वो सारी खूबिया है जो दुसमन को हराने की पूरी ताकत रखती है चुकि एक हलका फाइटर जट प्लेन है इसलिए इससे दुसमन पर वार करना भी आसान हो जाता है यह चीन और पाकिस्तान के लड़ाकुई मानों को कड़ी टक्कर दे रहा है आपको बता दें कि तेजस को बनाने में लगबग 300 करोड रुपे खर्च होते हैं जादतर भारत्य तकनी के होने के बावजूदती इस लड़ाकुई मान का इंजन अमेरीकी है रडार और वैपन सिस्टम इसराइल का है और इंजेक्शन सीट ब्रीडेन का है तेजस का वजन 12 तन है और इसकी लंबाई 13.2 मीटर है इसके पंक का फैलाओ 8.2 मीटर है जबकि उचाई 4.4 मीटर है और रफ्तार 1350 किलो मीटर प्रती घंटा है दुस्मनों के विमानों से निपटने के लिए इस्तमाल होने वाले इसका मिशन कंप्यूटर भारत्य तक्नीकी पर आधारीत है इस लडाक विमान में R-73 Air-to-Air मिसाईल लेजर गाइडेड मिसाईल और Beyond Visual Range अस्तर मिसाईल लगाई जा सकती है इस जेट को बनाने में भारत निर्मित कारवन फाइबर का इस्तेमाल किया गया है इसकी वज़े से यह हलका और दातों के मुकाबले बहुत मजबूत है टेजस में Fly-by Wire सिस्टम है इसके जरीए विमान को उडान में सहय कंप्यूटर नियंतरित इंपूट्स मिलते हैं यह पूरी तरह भारत के तकनीकी है फ्रेन में लगा मुक्या सेंसर, तरंग रडार, पाइलेक को दुस्मन जेट्स या जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाल के बारे में बताता है यह सेंसर भी भारत में बना है प्यूरो रिपोर्ट बीएच बीसी न्यूज़ रोस की ताजा खबरे सुनने के लिए सस्क्राइब करें बीएच बीसी न्यूज़ चैनल साथ ही रोस की नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाए बेल आइकन साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कॉमेंट करके बताए और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले